हेलो दोस्तों नमस्कार वेलिगम टू इनोवेट्व जियर्स मॉली वितागाज आज की इस विडियम देखने वाले हैं पिछ ब्लैक 24 क्या है तो ध्यान दीजेगा पिछ ब्लैक 24 का संबंद भारती वायुसेना से है तो भारती वायुसेना की एक पुपड़ी जो है अभ्यात करने लिए पहुंची थी और भाग लेने के लिए राइल आश्ट्रेलियन एयर पोर्स के बेस से डर्मिन पहुंच शोगी थी और यह ब्यात बारगरेश दो हजार चोबिस से दो अगर्स दोजार चोबिस के तक इस अभ्यात का नाम पिछ ब्लैक बड़े गयर आबादी वाले चेत्रों में रात के समय उड़ान भरनेक पर जोर देने लिए रखा गया था इस बार वायु अभ्यात पिछ ब्लैक का आयोजन इसके 43 वर्स लंबे थी आसमें सबसे भब्य होगा इसमें बीत भागेदार दे समय थोने वाले हैं इस दोरान विभिंजेसों की वायु से नोगे 240 अधिक वीमान और 4004 को वायु से ना कर्मी भाग लेंगे यहां बड़े पैमाने पर सायं तैनाती तैनाती वाली युद्ध्यक गद्विदियों पर केंद्रित होगा जिसका उद्धे संतराष्टी सहयोग और बढ़ावा देना होगा इसमें एफ-35, एफ-22, एफ-18, एफ-15, ग्रेपे नव टाइफुन, लड़ा को विभानों की सहभागिता में भारती वायु सेना के सुकुई 30 MPI के संचानल के साथ और वाग वृद्धी करने की सुवज़ा परतान की साएगी भारती वायु सेन ग्लोब मास्टर और IL-78 हवा से हवा में एजन भर में वाले विवानों का तंजरन करेंगे या अभ्यात भारती वायु सेना को अभ्यात में सामिल होने वाले दिशों के साथ बल एक इकराण और उत्तम काई प्रणालियों के पार अस्त्री काज़ा परतान का उसर उतलब्ध कराएगा यह रहा हमारा पिच्छ ब्लैक 2024 तो फिर से मैं एक बाइस को सारांस्ता आपको बता देता हूं कि पिच्छ ब्लैक 2024 या भारती वायु सेना और आश्ट्रेलिया के बीच में आश्ट्रेलिया के बीच में होने वाले युद्धक अभ्यास है और कौन सा युद्धक तो यह रहा तो बस इतना ही आप ध्यान दीजेगा और अगर हमारे या चोटा सा वीडियो चोटा सा प्रयाफ चोटा सा योगदान अगर आपके नॉलेज में थोड़ी से प्रदिखी है तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक से शुरूर करके रहेगा इसी तरह किसी नए टॉपिके दिने काम से प्रसाथ तक तक लिए नमस्कार जैहिन वगंदे मातरम